नमस्कार, मैं हूं श्रद्धा छेत्री और आप देख रहे हैं कोहराम लाइव। कारोबारी ने की आत्महत्या, सुसाइड नोट भी छोड़ा, आत्महत्या का कारण भी लिखा, आरोपी के खिलाफ कई सबूत भी मिले, फिर भी बीत गया एक साल, नहीं मिला इंसाफ और मौत के जिम्मेदार पर अब तक कोई आंच नहीं, सिर्फ इसलिए क्योंकि वो राज्य का एक अधिकारी है। स्पष्ट है, इस मामले में साच का गला घोटने का किया जा रहा है प्रयास।
आत्महत्या मामले में सबसे बड़ा क्लू माना जाता है सुसाइड नोट, और जब उस नोट पर किसी का नाम होता है तो पुलिस उसके खिलाफ कुछ न कुछ कार्रवाई तो जरूर करती है। लेकिन चाईबासा के शराब कारोबारी हरिशंकर के आत्महत्या के मामले में ऐसा कुछ नहीं हुआ। होता भी कैसे? आखिर आरोप उत्पाद अधीक्षक सुधीर कुमार पर जो लगा है। सुसाइड के एक साल बाद भी आरोपी सुधीर कुमार पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। किरीबुरू के शराब कारोबारी हरिशंकर प्रसाद के घर वालों का कहना है कि जब सुसाइड नोट में मौत के जिम्मेदार का नाम है तब पुलिस जांच क्यों नहीं कर रही।
अभी तक जो भी सबूत हम लोगों के द्वारा दिया गया या सुसाइड नोट मिला, चाहे कॉल डिटेल में जो निकला, आज तक उस पर कोई प्रशासन ने कार्रवाई नहीं किया। हम लोग बात भी इस दरमियान प्रशासन से होता रहा, लेकिन ये बड़े रसूख के थे, एस पी रैंक के आदमी, जिनका वजह से प्रशासन इनको हाथ डालने से डरती थी।
बारह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को सरकारी शराब दुकान के मैनेजर हरिशंकर प्रसाद ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली थी। उन्होंने एक सुसाइड नोट छोड़ा था जिसमें उन्हें अपनी मौत का जिम्मेदार तत्कालीन पश्चिम सिंहभूम उत्पाद अधीक्षक सुधीर कुमार को ठहराया था। सुसाइड नोट में लिखा था कि उत्पाद अधीक्षक सुधीर कुमार ने उनसे काफी रुपए लिए हैं और इसीलिए वो अपनी जान दे रहे हैं। पुलिस ने पूरे मामले की जांच की तो घर पर एक डायरी भी मिली जिसमें उत्पाद अधीक्षक को बतौर रिश्वत पचास हजार रुपए देने का जिक्र भी है। कारोबारी की पत्नी और उसकी मां सावित्री देवी ने भी पुलिस को बयान दिया कि उत्पाद अधीक्षक उनके पति से अक्सर पैसों की डिमांड करते थे और उनको मानसिक रूप से प्रताड़ित किया करते थे। मेरे पति इतने परेशान थे कि वो कई बार कहते थे कि उत्पाद अधीक्षक उन्हें जीने नहीं देंगे। कॉल डिटेल्स खंगालने पर भी पता चला कि सुधीर कुमार ने आत्महत्या से चंद घंटे पहले हरिशंकर से भी बात की थी।
हमको तो न्याय चाहिए सिर्फ कि सुधीर कुमार अरेस्ट क्यों नहीं हुआ। हाँ, वो हमेशा परेशान करते थे मेरे पति को, हमेशा, कभी एक लाख कभी पचास लाख मांग, हमेशा बोलवाते थे चाईबासा। लास्ट दिन भी बहुत मतलब आधा घंटा तक बात किए, हमको बोले कि हम सुधीर कुमार हमको बहुत तंग कर रहा है, हम बहुत टेंशन में हैं। बोले हम घर जाके बात करेंगे, उसके बाद फिर बात नहीं हुआ था। कभी दुकान आ जाते थे पैसा लेने के लिए, बराबर उनको वही टेंशन देते थे।
दो ठो बच्चा के लिए हम लोग इंसाफ मांग रहे हैं। नहीं कर रही है, नहीं कर रही है सर। नोट खोज रहा है, का खोज रहा है। दरोगा को भी पूरा बयान लड़की दे दी, थाना में भी जाके दी, ऑफिस में भी दी, डी एस पी को भी दी, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं है।
चौदह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को ही उत्पाद अधीक्षक के खिलाफ I P C की धारा तीन सौ छह के तहत मामला भी दर्ज हो गया था। इसके बाद भी उत्पाद अधीक्षक को ना तो हिरासत में लिया गया और ना ही कोई ठोस कार्रवाई हुई।
हम लोग डिमांड किए थे कि उनका अरेस्टिंग होना चाहिए था। आज एक साल होने जा रहा है, जो सुसाइड नोट के ऊपर भी उनका अरेस्टिंग नहीं हो पाया है। जो सबसे बड़ा मुद्दा है कि हमारे पास सुसाइड नोट है प्रशासन के पास, जो घर से एक डायरी बरामद हुई है उसमें भी सुधीर कुमार के नाम पे पचास हज़ार रुपया का लिखित प्रूफ मिला है। उसके ऊपर भी आज तक प्रशासन मौन रखी हुई है और आज एक साल होने जा रहा है कि उन पर कोई कार्रवाई नहीं है। हम लोग को न्याय चाहिए इस विषय में।
उधर मामले में आरोपी उत्पाद अधीक्षक ने आरोपों को निराधार बताया है। फोन पर धमकी देने के संबंध में उन्होंने कहा है कि यह सच नहीं है। उनसे बात हमेशा नोटिस को लेकर ही होती थी, हमेशा सरकारी पैसों को लेकर बात होती थी। पुलिस ने पूछताछ की थी लेकिन गिरफ्तारी नहीं हुई थी।
सरकार का जो विभाग का जो नियम है उसमें पाँच परसेंट पर डे विलंब शुल्क लगता है। तो वो नोटिस उनको गया था। नोटिस जैसे उनको दिया गया तो वो चूंकि दुकान देखते थे तो लाइसेंसी तक नोटिस उनको पहुंचाने का जिम्मा रहता था। हाँ, तो या पैसा जो जमा करना है तो सरकारी पैसे की बात होती थी, वैसा कोई वो भी डायरेक्ट नहीं बात है कोई ऐसा। नहीं नहीं गिरफ्तारी नहीं हुई।
पूछताछ।
हाँ, पूछताछ हुई थी तो उनको डॉक्यूमेंट सब दे दिया गया है।
इस मामले में एक पुलिस अधिकारी पर आरोपी सुधीर कुमार को मदद करने के लिए विभागीय कार्रवाई की भी अनुशंसा की गई है, लेकिन इस पर भी बड़े पुलिस अधिकारी चुप्पी साधे हैं। पुलिस की कार्रवाई निष्पक्ष और तेजी से हुई तो आरोपी को कम से कम दस साल की सजा हो सकती है। पुलिस का कहना है कि इस मामले में जिन बिंदुओं को उठाया गया है उस संदर्भ में अभी जांच चल रही है। किसी निष्कर्ष पर पहुंचने से पहले कोई कार्रवाई नहीं हो सकती।
वर्तमान में भी अनुसंधान में था तो उन सब बिंदुओं पर जांच किया गया है। उन बिंदुओं को देखा जा रहा है जिन बिंदुओं के रिश्वत लेने की बात आई है।
कायदे से तो सबसे पहले उनकी गिरफ्तारी होनी चाहिए थी अगर इतना गंभीर आरोप था उन पर तो।
तो उस तरह की बातें मैं नहीं बतला सकता हूँ किस परिस्थिति में उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई, उसमें मैं थाना प्रभारी नहीं था।
एक साल से न्याय की आस में भटक रहे कारोबारी के परिजन अब इस मामले की जांच सी बी आई से कराने की मांग कर रहे हैं, क्योंकि उनका भरोसा पुलिस से उठ चुका है।